हेलो फ्रेंड्स मैं सुस्मा को हार्ड वेलकम टो माई चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक बहुत सुन्दर डिजैन लेकर आई हूँ आज मैं आपको डिजैन बनाना सिखाऊंगी कि ये डिजैन कैसे बनाया गया है फेंड़ से डिजयन देखने में जितना सुन्दर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है इससे न्यू बिग्नर्स भी आसानी से बना सकती है इस डिजयन को आप जैन्ड़्ट, लैडिज और बचचों के किसी भी प्रॉजट्ट पर अपलाई कर सकती है सबी प्रोजक्ट पर ये डिजैन बहुत ही सुन्दर लगता है इस डिजैन को बनाने के लिए आपको 7 के मल्टीपल फंदे लेकर 6 फंदे एक्ट्रा लेने होंगे तो ये डिजैन आपके प्रोजक्ट पर इस तरह से एड़ज़्ट हो जाएगा साथ के मल्टीपल देखिए आप इसमें 7 फंदे गिन लिजिए फिर से 7 फिर से 7 फिर से 7 बार बार 7 फंदे गिनते जाएए और लास्ट में आपके 6 फंदे होने चाहिए ये डिजैन सीधी साइड से शुरू होता है और 6 सलाईयों में कम्प्लीट हो जाता है बोर्डर के बाद अगर आपको किसी भी प्रोजेक्ट पर फंदे बढ़ाने हो तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लेजिए सीधी साइड से ये डिजैन शुरू हो जाएगा तो जो डिजैन की पहली सलाई मैंने यहां से बनाई है वही पहली सलाई मैं आपको यहां से बता रहे हूँ तो आप अपने प्रोजेक्ट पे कोई भी बोर्डर बनाईए और बोर्डर के बाद जो पहली सलाई मैं आपको यहां से बता रहे हूँ सेम आप इसको भुनना शुरू कीजिए तो डिजैन की पहली सलाई और सीधी साई पहला फंदा एजस्टीच है इसे उतारिये या उल्टा बनाईए ये आपकी अपनी मर्जी है अब हम धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन, और ये 4 अब हम धागे को अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा, धागा पीछे एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ और एक फंदा उल्टा पहला फंदा एजस्टीच है इससे छोड़ कर चार सीधे, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा यही 7-7 फंदे का डिजैन अब आप बार बार रिपिट कीजिए धागा पीछे कर लिजिए चार फंदे सीधे 1, 2, 3, 4 फिर धागा अपनी तरफ करेंगे 1 फंदा उल्टा फिर धागा पीछे, 1 फंदा सीधा रिपीट करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, और ये चार, फिर हम धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, और एक फंदा उल्टा, फिर इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे, चार फंदे सीध करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक सीधा धागा अपनी तरफ करेंगे एक उल्टा आपके जितने भी फंदे हों यही साथ साथ फंदे का डिजाइन बनाते जाईए लास्ट में हमारे पांच फंदे बच गए हैं धागा पीछे करेंगे चार फंदे सीधे एक दो त चीन, चार, एजस्टीच को हम उल्टा बुन लेंगे, अगर आपको स्लिप करना हो तो इसे भी सीधा ही बना दीजिए, डिजैन की पहली सलाई कम्प्लेट हुई, अब आज ये दूसरी सलाई और उल्टी साइड पर, यहाँ पर मैंने ये 34 फंदे लिए हैं, 7 के मल्टीपल कर और 6 फंदे एक्स्ट्रा, तो दूसरी सलाई उल्टी साइड पर इसे ध्यान से देखिए, पहले फंदे को आप स्लिप कीजिए या उल्टा बनाईए, अब यहाँ से हमारा डिजैन शुरू हो जाएगा, एजस्टीच के बाद 4 फंदे उल्टे, 1, 2, 3, और ये 4, अब जो फ सलाई के उपर फंदा इसे छोड़ देंगे, इससे नीचे वाले ऐसे होल में सलाई डालेंगे, और इस फंदे को हम ऐसे सीधा बुन देंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे, लेकिन सलाई के चार फंदे उल्टे एक दो तीन और ये चार फिर धागा पीछे करेंगे एक फंदा हमें सीधा बुनना है स्लाई वाले फंदे को उपर से छोड़ेंगे नीचे वाले छेद में स्लाई डालेंगे और इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे फिर धागा अपनी तरफ एक फंदा उल फिर धागा पीछे करेंगे इस फंदे को सीधा बनाना है इससे छोड़ कर इस छेद में स्लाइड डाल लेंगे नीच्छे वाले में और इसको सीधा बुन देंगे फिर डिजाइन को रिपीट करेंगे चार फंदे उल्टे एक दो तीन और ये चार फिर धागा पीछे करेंगे इस फंदे को सीधा बनाना है इसे छोड़कर नीचे वाले छेद में ऐसे स्लाइड आलेंगे और इसको हम सीधा बुन देंगे फिर धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे इसको छोड़के इसके नीचे वाले छेद में स्लाइड आलिए और इसे सीधा बनाईए फिर से यही साथ फंदे का डिजाइन बनाएंगे चार फंदे उल्टे एक दो तीन और ये चार फिर धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा बनाना है Slice के उपर वाले फंदे को छोड़िए उसे निचे वालेहोल में Slice डालिए और इसको सीधा बनाएए फिर धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे अब इसे हम सीधा बनाएंगे यहाँ Slice डालेंगे और इसको सीधा बुन देगे धागा अपनी तरफ करेंगे लास्ट के पांच फंदे हैं इनको हम उल्टा बुन देगे तो दो सलाईया डिजैन की कम्प्लीट हो गई तीसरी सलाई सीधी साइड पर तीसरी सलाई ठीक पहली सलाई के जैसे ही बनाई जाएगी तो पहला फंदा एजस्टीच है धागा पीछे करेंगे चार फंदे सीधे एक दो तीन और ये चार फिर धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक सीधा धागा अपनी तरफ एक उल्टा फिर से यही डिजाईन रिपिट करेंगे धागा पीछे four फंदे सीधे एक, दो, तीन और ये चार फिर धागा आपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक सीधा और एक उल्टा फिर से यही डिजाईन को बनाएंगे चार फंदे सीधे एक दो तीन और ये चार धागा अपनी तरफ करेंगे एक उल्टा धागा पीछे एक सीधा और एक उल्टा फिर से डिजाइन को रिपिट करेंगे चार फंदे सीधे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे ले जाएंगे एक सीधा फिर धागा अपनी तरफ एक उल्टा लास्ट में बच गए पांच फंदे चार फंदों को हम सीधा बुनेंगे और लास्ट के एजस्टीच को उल्टा बुनेंगे slip करना हो तो आप सीधा बनाईए तीन सलाई यां डिजैन की complete हो गई चोथी सलाई उल्टी साइड पर ये हमारी दूसरी सलाई के जैसे बनेगी पहला फंदा एजस्टीज यहां से डिजैन शुरू हो जाएगा एजस्टीज के बाद चार उल्टे एक, दो, तीन और ये चार फिर धागा पीछे करेंगे इस फंदे को हमें सीधा बुनना है हर बार हमें ऐसे ही करना है उपर वाले फंदे को छोड़ कर नीचे वाले छेद में सलाई डालेंगे और इसको सीधा बुनेंगे फिर एक फंदा उल्टा धागा पीछे इस फंदे को सीधा बुनेंगे उपर वाले को छोड़ कर नीचे वाले छेद में स्लाई डालेंगे और इसे सीधा बुनतेगे फिर 4 फंदे उल्टे आपको ये 4 फंदे उल्टे बुन लेने हैं फिर 1 फंदा हमारा ये सीधा बुना जाएगा और सीधे वाले का यही ध्यान रखना है उपर वाले को छोड़कर नीचे वाले छेद में स्लाई डालनी है फिर 1 उल्टा फिर धागा पीछे इस फंदे को हम ऐस पीछे करके सीधा बुनेंगे फिर धागा अपनी तरफ चार उल्टे एक दो टीन और ये चार फिर धागा पीछे इस फंदे को ऐसे करके हम सीधा बुनेंगे फिर धागा अपनी तरफ एक उल्टा इसे हम यहां से सीधा बुनतेंगे फिर धागा अपनी तरफ चार फंदे उल फिर एक उल्टा फिर इस भन्दे को हम ऐसे यहां से सीधा बुनेंगे और सलाई से उतार देंगे और लास्ट के पांच भन्दे हमारे उल्टे आ जाएगे तो चार सलाईया हमारे डिजाइन की कम्प्लीट हो गई अब आज ये इसकी पांचमी सलाई और सीधी साइपर पांचमी सलाई में थोड़ा सा बदलावाएगा इसे आप ध्यान से देखिए पहला फंदा एज़स्टीच है अब यहां से हम डिजाइन को शुरू करेंगे चार फंदे ये उल्टे एक, दो, तीन और ये चार अब ये एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, ये हमारा ऐसे ही चलेगा चार उल्टे बुनने के बाद ये एक उल्टा हो गया एक फंदा हमारा सीधा हो गया और ये एक फंदा उल्टा एज़स्टीच के बाद ये साथ फंदे का डिजाइन है इसी को बार-बार रिपीट कीजिए फिर से चार फंदे हमारे देखे यहां उल्टे आ गए एक, दो, तीन और ये चार फिर ये एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा इनको बुनिए फिर से डिजाइन को बनाएंगे चार उल्टे एक, दो, तीन और ये चार फिर ये एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा इनको बुनिए एक उल्टा हो गया, एक सीधा, एक उल्टा फिर से डिजाइन को बनाएंगे एक, दो, तीन और ये चार फंदे उल्टे हो गए फिर ये वाला फंदा भी उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, एक उल्टा, लास्ट के पांच फंदे बच गे, इनको भी हम उल्टा ही बुन देंगे, तो पांच मी सलाई हमारे डिजैन की कम्पलीट हो गई, अब आज ये छटी सलाई और उल्टी साइड पर, छटी सलाई को देखिए, पहला फंदा एजस्टीच है, उतार ये ये उल्टा बनाई है, अब हम धागा पीछे करेंगे, ये चार फंदे अब यहां सीधे बुने जाएगे, एक, दो, तीन, और ये चार, अब ये हमें ऐसे ही रिपिट करने हैं, सीधा, उल्टा, सीधा, तो सीधे वाले को हर बार ऐसे ही बुनना है, उपर वाले फंदे को छोड़िए, निच्चे वाले छेद में स्लाइड डालिए और इसे सीधा बुनकर उतार दीजिए, फिर धागा अपनी तरफ एक उल्टा, धागा पीछे, इस फंदे को हम ऐसे सीधा बुनेंगे, फिर से हमें इसी डिजाइ इसको सीधा बुनेंगे और उतार देंगे, फिर एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, इसे भी हम ऐसे निच्चे वाले छेद में सीधा बुनेंगे और उतार देंगे, फिर से यही डिजाइन बनाना है, एक, दो, तीन, और यह चार फंदे सीधे, फिर यह जो सीधा दि फिर यही design बनाना है, 4 फंदे सीधे, 1, 2, 3 और ये 4, अब ये जो सीधा फंदा दिख रहा है, नीचे वाले छेद में slide डालेंगे और इसको सीधा बुन देंगे, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे, नीचे वाले छेद में से इस फंदे को हम सीधा बुन कि चार फंदों को आप सीधा बनाईए और एजस्टीज को हम उल्टा बुन लेंगे आप चाहो तो इसे सीधा बुन कर स्लिप कर सकते हो तो ये हमारा 6 लायों में डिजैन ओवर हो गया है इन ही 6-6 लायों को जब हम बार बार रिपीट करेंगे तो इस तरह से बहुत सुन्दर सा आपका ये डिजैन बनता चला जाएगा नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए एजस्टीज के बाद चार सीधे एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा यही आपने इसको दोहराती जाना है तो फ्रेंड्स अगर आपको ये डिजैन पसंद आया हो मेरा बताने का तरीका प प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियोज सबसे पहले देख सकें थैंक यू